Hello everyone, welcome again to DAKSH Electrical Engineering Academy. So today we discuss single phase semi control rectifier with RE load. Okay, हम ये सारे लोड डिस्कस कर चुके हैं कई बार, इंडिविजुअली भी हमने डिस्कस किए थे, हाफ वेव कंट्रोल Rectifier में भी डिस्कस किए थे, फुल वेव कंट्रोल Rectifier में भी डिस्कस किए थे, इसलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ आप पहले प्रीवियस वीडियोज़ को विजिट कीजिए, तो आपको ये सब बहुत ही ईजिली आसानी से समझ में आ जाएगा। ओके, RE load हमारा क्या है, सेमी कंट्रोल Rectifier है, तो हम सिमेट्रिकल इसका कॉन्फ़िगरेशन लेके चलते हैं। तो एक लेग में एक थायरिस्टर एक डायोड, दूसरे लेग में एक थायरिस्टर और एक डायोड। ओके, क्या लेके चल रहे हैं, आर और E. Output voltage V naught R है, ई है, current I naught, T one, D two, T three and D four. Positive half cycle होगी तो प्लस और माइनस। ओके, तो हमने क्या बोला, RE load के केस में क्या होता है हमारा, हमारा T1 और जो हमारा D2 है, जैसे ही हमारा ड्यूरिंग पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगी, ड्यूरिंग पॉजिटिव हाफ साइकिल, तो T1 और D2 क्या है हमारा, क्या T1 और D2 हमारा क्या होगा, फॉरवर्ड बाइस हो जाएगा? नहीं। RE load के केस में क्या होता है, देखिए ये हमारा क्या है, सप्लाई है, और ये क्या है, ई है। ओके, ई यहाँ से क्या लगा है, निगेटिव लगा है, और ये हमारा क्या है, पॉजिटिव लगा है। ओके, तो जब V M sine omega T greater than होगा ई से, क्या होगा, जब V M sine omega T greater than होगा हमारा ई से, तभी जाके क्या होगा, हमारे ये फॉरवर्ड बाइस होंगे। सपोज टी वन और डी टू जो हमारे जीरो से लेके पाई तक क्या थे, फॉरवर्ड बाइस थे, वो अब कहाँ से कहाँ तक फॉरवर्ड बाइस होंगे, थीटा से लेके पाई माइनस थीटा तक। ओके, मतलब जब V M sine omega T E से बड़ा होगा तब हमारे ये क्या होंगे, फॉरवर्ड बाइस होंगे। देखो ये क्या है, ई है, ये क्या है, V M sine omega T. यहाँ से यहाँ तक क्या है, ई बड़ा है, V M sine omega T क्या है, छोटा है। ओके, तो ये वाला पॉइंट आया थीटा, और ये क्या हो जाएगा, पाई माइनस थीटा। तो इस वाले यहाँ पे क्या होगा, V M sine omega T greater than है ई से, यहाँ से यहाँ तक थीटा से लेके पाई माइनस थीटा तक V M sine omega T जो है वो ई से बड़ा है, इसलिए यहाँ पे टी वन और जो डी टू है वो क्या होंगे, फॉरवर्ड बाइस होंगे। ठीक है, मतलब अगर हम ये पॉइंट देखें तो क्या होगा, V M sine omega T equal to E, sine omega T equal to E by V M, sine theta का रख दें तो ई बाई वी एम, तो थीटा इक्वल टू क्या होगा, sine inverse E by V M. Okay, हमने माना अगर ये थीटा है तो दोनों सिमेट्रिकल होते हैं, तो ये क्या होगा, पाई माइनस थीटा। तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, sine inverse E by V M. Okay, तो हम क्या बोलेंगे, ड्यूरिंग पॉजिटिव हाफ साइकिल में थीटा से लेके, थीटा से लेके पाई माइनस थीटा तक कौन कौन फॉरवर्ड बाइस होंगे, टी वन और डी टू क्या होंगे, फॉरवर्ड बाइस होंगे। ओके, बट क्या टी वन हमारा तुरंत ही ऑन करेगा? नहीं करेगा, क्योंकि टी वन भले फॉरवर्ड बाइस हो गया है बट जब तक टी वन को फायरिंग पल्स प्रोवाइड नहीं कराई जाएगी वो हमारा कंडक्ट नहीं करेगा। ओके, तो T one starts to conduct at alpha, तो हम क्या बोलेंगे, अल्फा से लेके पाई माइनस थीटा तक टी वन और डी टू क्या करेंगे, कंडक्ट करेंगे। ओके, अल्फा से पाई माइनस थीटा तक क्या कंडक्ट करेंगे, टी वन और डी टू। तो ये हो जाएगा शॉर्ट सर्किट, ये है सप्लाई, ओपन सर्किट, ये शॉर्ट सर्किट, ये open, R E plus minus V naught, ये आर है और ये क्या है, ई है। ओके, प्लस इससे कनेक्ट हो रहा है, माइनस इससे, मतलब वी नॉट बराबर क्या आ जाएगा, वी एस। ओके, बाकी जगह क्या रहेगा हमारा आउटपुट में, ये कंडक्ट नहीं करेंगे कुछ नहीं, तो we not बराबर क्या रहेगा, ई। ओके, इस टाइम पे we not बराबर क्या होगा हमारा, सिंपल सा वी एस। जब हमारे क्या होंगे, टी वन और डी टू कंडक्ट कर रहे हैं तो we not बराबर क्या होगा हमारा, वी एस। अगर हम आई नॉट की बात करें, आई नॉट, आई नॉट क्या हो जाएगा हमारा, V naught minus E by R. Okay, I naught क्या होगा हमारा, V naught minus E by R, V naught minus E by R, क्योंकि आई तो यहाँ पे फ्लो हो रहा है, over voltage V naught minus E by R, तो आई नॉट क्या हो जाएगा, V naught minus E by R. Okay, अब during negative half cycle, negative half cycle की अगर हम बात करें, ड्यूरिंग नेगेटिव हाफ साइकिल, अगर नेगेटिव हाफ साइकिल की बात करें तो पाई प्लस थीटा से लेके टू पाई माइनस थीटा तक टी थ्री और डी फोर फॉरवर्ड बाइस होंगे कहाँ पे, पाई प्लस थीटा से लेके टू पाई माइनस थीटा तक। ओके, कैसे चलता है ये, ये कुछ इस तरीके से है। निगेटिव साइकिल क्या है, ये है, ये हमारा कुछ ऐसे है, ठीक है। ये थीटा पाई माइनस थीटा, ये हो गया पाई प्लस थीटा और ये हो गया टू पाई माइनस थीटा। तो ये क्या है, V M sine omega T greater than E, ये minus V M sine omega T greater than E. तो नेगेटिव हाफ साइकिल में क्या होगा, जब वी एस ग्रेटर देन होगा ई से तब क्या होगा हमारा, ये कंडक्ट करेगा। तो पाई प्लस थीटा से टू पाई माइनस थीटा तक क्या होगा हमारा, टी थ्री और डी फोर क्या होंगे, फॉरवर्ड बाइस होंगे। बट क्या T three pi plus theta से ही कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा? नहीं।
कहाँ से कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा? T three starts to conduct at pi plus alpha. कहाँ से कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा? पाई प्लस अल्फा से। तो टी थ्री और डी फोर कंडक्ट करेंगे पाई प्लस अल्फा से लेके टू पाई तक। ओके, ये रिवर्स माइनस प्लस हो गया, ये कंडक्ट करेगा और ये कंडक्ट करेगा। Open R E I naught plus minus V naught, plus से प्लस कनेक्ट, माइनस से माइनस, तो वी नॉट बराबर माइनस वी एस, इसकी वैल्यू क्या होगी? Minus of V S. I naught same, V naught minus E by R, मतलब minus V S minus E by R. Okay, तो ये आपको समझ में आया कब कितनी देर। बाकी जगह क्या होगा? रेस्ट, रेस्ट प्लेस जितनी भी बची है बाकी जगह क्या होगा? वी नॉट बराबर क्या होगा हमारा? ई होगा। ठीक है, बाकी जगह क्या होगा हमारा? वी नॉट बराबर क्या होगा हमारा? ई होगा। और आई नॉट क्या होगा हमारा? जीरो। आई नॉट क्या होगा? जीरो। जितनी भी बची है, क्या बची है? जैसे यहाँ पाई प्लस अल्फा से टू पाई तक हमारा कंडक्ट कर रहा है। ओके, तो इसके पहले हमारा कौन कंडक्ट करेगा हमारा? जो वो कहाँ पे छूट गया था? पाई माइनस थीटा से। तो पाई माइनस थीटा से पाई प्लस अल्फा तक वी नॉट क्या होगा? ई, आई नॉट क्या होगा? जीरो। ओके, तो हम इसकी waveform देख लेते हैं। देखिए वी एस, ये पॉजिटिव हाफ साइकिल का लिया हमने और ये negative half cycle, plus V S minus of V S. Okay, ये हो गया हमारा ई। तो ये क्या हो जाएगा? थीटा, ये वाला पॉइंट पाई माइनस थीटा, ये हो गया पाई प्लस थीटा और ये two pi minus theta. Okay, V naught की बात करें तो हमने क्या बोला? थीटा से पाई माइनस थीटा तक T one D two forward bias हैं, लेकिन ये कहाँ से कंडक्ट करेंगे? अल्फा से। ये है हमारा सपोज अल्फा और ये है यहाँ पे पाई प्लस अल्फा, ये वाला जो पॉइंट है। ओके, तो अल्फा से पाई माइनस थीटा तक कौन कंडक्ट करेगा?
ये वी नॉट बराबर वी एस, बाकी जगह ई। ओके, फिर पाई प्लस अल्फा से टू पाई माइनस थीटा तक, पाई प्लस अल्फा से टू पाई माइनस थीटा तक क्या मिलेगा, माइनस वी एस, बाकी जगह ई। ये हो गया माइनस वी एस और ये प्लस वी एस, बाकी जगह ई। ठीक है, कहाँ से, अल्फा से पाई माइनस थीटा तक वी नॉट बराबर वी एस और पाई प्लस अल्फा से टू पाई माइनस थीटा तक वी नॉट बराबर माइनस वी एस, बाकी जगह रेस्ट प्लेस में वी नॉट बराबर ई। ठीक है, तो ये हो गया आपका। अब आई नॉट, आई नॉट क्या होता है, V naught minus E by R. Okay, तो ये हमारा क्या है, वी नॉट की है, इसमें हमें माइनस ई करना है, मतलब ये जो waveform है वो माइनस ई नीचे शिफ्ट हो जाएगी, डिवाइड बाय क्या करना है, आर। तो माइनस ई हो गया, मतलब ये क्या हो गया, जीरो। तो यहाँ से यहाँ तक आई नॉट क्या है, जीरो। ये नीचे आया और डिवाइड बाय आर तो थोड़ा और कम हो जाएगा, तो इसका मैग्नीट्यूड ये कुछ इस तरीके से। फिर ये माइनस ई, ये पूरा यहाँ पे केवल ई है, माइनस ई कर दिया मतलब जीरो पे आ गया, फिर ये और ये कुछ इस तरीके से, ये हो गया हमारा क्या, आई नॉट. ओके, तो ये हमारी waveform कुछ इस तरीके से बनेगी। तो ये सेम हमारी क्या हो गई, जो हमारा हमने फुल वेव Rectifier पढ़ा था, same as full wave Rectifier, जो हमने फुल वेव Rectifier पढ़ा था सेम उसी की तरह इसकी भी waveform बनी हमारी। Okay, with RE load, जो हमने फुल वेव Rectifier पढ़ा था विथ RE load, उसी की तरह हमारी इसकी भी waveform बनी है। ओके, RE load में हमने आपको बताया कि जब RE load हो तो आप किससे उस वो करें, आई नॉट से करें, क्योंकि अगर आप आई नॉट से फाइंड करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको केवल एक ही चीज इंटीग्रेट करनी पड़ेगी। अगर आप वी नॉट से लेंगे तो यहाँ पे एक और ये ई, दो पार्ट्स आएँगे इंटीग्रेट करने के लिए। तो अगर हम आई नॉट एवरेज निकालना चाहें, सपोज आई नॉट एवरेज, तो क्या होगा, वन बाय पाई इंटीग्रेशन कहाँ से है ये, अल्फा से लेके पाई माइनस थीटा तक, अल्फा से पाई माइनस थीटा तक। ओके, आई नॉट क्या है, V naught minus E by R d omega T, one by pi alpha से pi minus theta V M sine omega T minus E by R d omega T, क्या हो जाएगा, one by pi R V M sine omega T का minus cos omega T, alpha से pi minus theta minus E क्या हो जाएगा, pi minus theta minus alpha. Okay, one by pi R, ये क्या हो जाएगा, V M cos alpha minus cos pi minus theta, Minus E pi minus theta minus alpha. तो one by pi R V M cos alpha minus cos one eighty minus theta क्या होता है? माइनस कॉस थीटा तो minus minus plus cos of theta minus E pi minus theta minus alpha. तो ये हो जाएगा आपका आई नॉट एवरेज. ओके तो इस तरीके से आप फाइंड कर सकते हैं I naught R M S भी, और भी हमने जो भी बताया था तो ये सेम है as single phase full wave rectifier with R E load. तो आप वहां से बाकी चीजें देख सकते हैं, हमने वहां बहुत ही डिटेल में पढ़ाया है। ओके, तो आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.